बहन जी ने कहा कि पचास परसेंट से ज़्यादा नौजवानों की भागीदारी देश के पूरे तमाम संगठन में देनी है हमको Bahujan samaj party के, तो जिला, विधानसभा, वार्ड, सेक्टर कमेटी में नौजवानों की भागीदारी को हम लोग बढ़ाने का काम। जो हरदयाल सिंह मार्ग पर जो कार्यालय Bahujan samaj party का, ये कार्यालय बेसिकली मानव श्री Kansi raam साहब और आदरणीय बहन जी ने यहाँ से संघर्ष शुरू किया था। इस कार्यालय के द्वारा पूरे देश में Bahujan samaj party और ये बहुजन आंदोलन का क्रांति का बिगुल बजा। और आज
जय भीम, आप देख रहे हैं दलित टाइम्स और आज मैं मौजूद हूं राजधानी दिल्ली के बसपा कार्यालय और हमारे साथ मौजूद हैं sudesharya जी, जो कि सेंट्रल प्रभारी हैं और दिल्ली के अंदर आज बैठे हैं। तो इनसे जान लेते हैं कि राजधानी दिल्ली में बसपा को लेकर क्या क्या तैयारियां हैं और 24 के इलेक्शन को लेकर क्या क्या रणनीति दिल्ली के अंदर से दी जा रही है। सर, बहुत बहुत स्वागत है दलित टाइम्स।
हाँ, पहले तो दलित टाइम्स को और आपको नौजवान साथियों को मेरा जय भीम सादर। और आप लोग यहाँ तक आए हैं और खासकर मूवमेंट को जानने समझने के लिए और bsp की रणनीति और नीतियों को जानने के बात करने के लिए हमारे साथ बैठे हैं, तो इसके लिए मैं आपका साधुवाद भी करता हूँ। आ, देखो, पहले तो हमें ये जो जगह है उसके बारे में चर्चा करनी चाहिए। और ये तिरपन सौ तेईस जो हरदयाल सिंह मार्ग पर जो कार्यालय Bahujan samaj party का, ये कार्यालय बेसिकली मानव श्री Kansi raam साहब और आदरणीय बहन जी ने यहाँ से संघर्ष शुरू किया था। इस कार्यालय के द्वारा पूरे देश में Bahujan samaj party और ये बहुजन आंदोलन का क्रांति का बिगुल बजा। और आज पूरे देश में जो Bahujan samaj party की जो आपको पूरे छटा दिखाई दे रही है वो इस कार्यालय की देन है। और इस कार्यालय में आदरणीय मा-, मानव श्री Kansi raam साहब और आदरणीय बहन जी और तमाम हजारों लाखों कार्यकर्ताओं ने यहाँ आकर रहकर जाकर इस मूवमेंट को बढ़ाने का काम किया। इसीलिए ऐतिहासिक और पावन भूमि है, तो इसको हमको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताना चाहिए, क्योंकि लगा, लगातार लोग अपने तमाम, अ, धार्मिक स्थलों और तीर्थ स्थलों पर जानते जाते हैं, तो हमारे बहुजन समाज के लोगों को इस स्थान पर भी देखने के लिए आना चाहिए कि कैसे मानवर साहब ने कहाँ से स्टार्ट किया था। तो दूसरा, आपने कहा कि Bahujan samaj party दिल्ली में किस तरह तैयारी है, किस तरह हम लोग काम कर रहे हैं। तो Bahujan samaj party हमेशा से कहा जाता है अनुशासन और कैडर बेस्ड पार्टी है, और अनुशासन के द्वारा पार्टी को एक संगठन स्ट्रक्चर बनता है। आदरणीय बहन जी ने जो दिशा निर्देश हम लोगों को दिए, उसमें हम लोगों ने पहले अपना जिला कमेटी, विधानसभा committee, ward committee, sector committee पर हम लोगों फोकस कर रहे हैं और उनको कैडराइज करके, खास करके कैडर के द्वारा जो लोग तैयार किए करे जाते हैं वो पदाधिकारी, क्योंकि मानव साहब कहते थे एक पदाधिकारी के कार्यकर्ता को तैयार होने में पाँच से दस साल लगते हैं, तो वो कैडर के द्वारा हम लोग तैयार करते हैं। जो लोग मूवमेंट और बा-, Bahujan samaj party की बातों को ध्यान से जानते समझते हैं, हम उनको मूवमेंट में जोड़ने का काम करते हैं, पदाधिकारी बना रहे हैं। तो पहला हमारा काम दिल्ली में जो अभी है वर्तमान में, अभी चुनाव दूर है, लगभग पाँच सात महीने हैं, तो उससे पहले हम अपने संगठन का रिव्यू कर रहे हैं। और संगठन के रिव्यू में ये भी ध्यान रखना है, जो हमारे सम्मानित बु-, जो बुजुर्ग साथी हैं, जो सम्मानित हमारे प-, पुराने लोग हैं Bahujan samaj party के, उन लोगों को हम लोग रिप्रेजेंटेशन दे रहे हैं, उनका अनुभव का लाभ ले रहे हैं। साथ में आदरणीय बहन जी ने कहा कि पचास परसेंट से ज़्यादा नौजवानों की भागीदारी देश के पूरे तमाम संगठन में देनी है हमको Bahujan samaj party के, तो वो दिल्ली में भी हम लोग कर रहे हैं कि Bahujan samaj party के जो पचास परसेंट रिप्रेजेंटेशन यूथ का है वो आपको देखने को दिल्ली में भी मिलेगा। खासकर आप मुझे देखते हैं तो मुझे बहन जी ने सेंट्रल कोऑर्डिनेटर बनाया हुआ है। भाई सुजीत एडवोकेट सुजीत सम्राट जी को दिल्ली प्रदेश का कोषाध्यक्ष बनाया हुआ है। भाई ललित जी जो है नौजवान साथी हैं यहाँ पर, ललित गौतम जी दिल्ली प्रदेश के महासचिव हैं। भाई योगेश जाटव हैं दिल्ली प्रदेश के महासचिव हैं नौजवान साथी। भाई एक हमारे उधर से राजेश तंवर जी हैं, वो Bahujan samaj party के दिल्ली प्रदेश के महासचिव हैं। ये तमाम नौजवान जो Bahujan samaj party के मैन हरारकी बॉडी में हैं, तो पचास परसेंट वहाँ रिप्रेजेंटेशन बहन जी ने दिया। साथ में इसी तरह हम लोग जिला, विधानसभा, वार्ड, सेक्टर कमेटी में नौजवानों की भागीदारी को हम लोग बढ़ाने का काम कर रहे हैं।
मतलब कुल मिलाकर यह है कि अब राजधानी दिल्ली को युवाओं के हाथ सौंप दिया है।
देखिए, नौजवानों की भागीदारी तो बढ़ ही रही है और ये सिर्फ दिल्ली में नहीं हो रहा है, पूरे देश में किया जा रहा है। तो हम दिल्ली की बात कर रहे हैं, दिल्ली में इस तरह हम लोग कार्यक्रम कर रहे हैं। साथ में हम लोग लोग जो लोग पदाधिकारी हम बना रहे हैं उनको हम प्रॉपर कैडर दे रहे हैं। कैडर के द्वारा तैयार करके मानसिक तौर पर उनको तैयार करके Bahujan samaj party के लिए आगे का आंदोलन में सक्रिय कर रहे हैं। तो ये संगठन का ब्यौरा भी चल रहा है। हम इस महीने इस महीने मतलब नवंबर तक हम पूरा विधानसभा का बॉडी, सेक्टर बॉडी और बूथ लेवल तक का हम संगठन बनाने का काम करेंगे, क्योंकि हमें चुनाव से पहले अपनी रणनीति तैयार करनी, राजनीति तैयार करने के लिए हमें अपनी जमीनी स्तर पर संगठन को मजबूत करना है। तो ये सारे कार्यक्रम दिल्ली में चल रहे हैं। ये 2024 के मद्देनजर हैं, 2025 के मद्देनजर हैं। जो दिल्ली में लोकसभा चुनाव होगा उसके तुरंत बाद एक साल, एक साल बाद विधानसभा चुनाव होगा। तो Bahujan samaj party दिल्ली का दोहरा टारगेट है कि इस बार हम लोग मेजर ऑफ मेजर दिल्ली के लोकसभा चुनाव में अपने प्रेजेंस दिखाएं और इसका रिफ्लेक्शन आपके आने वाले 2025 के विधानसभा चुनाव में देखने को मिलेगा। और तमाम तरह के मुद्दे हैं दिल्ली में जिन पे हम लोग काम कर रहे हैं। जैसे आपने लोग देखा होगा, पहले लोग कहते थे कि Bahujan samaj party दिल्ली के लोग जमीन पे नहीं जाते, Bahujan samaj party के लोग किसी कार्यक्रम में नहीं जाते या किसी समस्या में नहीं या घटनास्थल में नहीं जाते। तो तमाम ऐसी घटनाएं दिल्ली में एट्रोसिटीज हुई। खासकर जब मैं इधर 2021 में बहन जी ने मुझे लगाया तो उस समय एक घटना बड़ी हुई थी यहाँ पर दिल्ली के कैंट पर। हमारे नौ साल की बेटी के साथ, वाल्मीकि समाज की बेटी थी, उसको जला दिया था, बलात्कार कर दिया जाता है। तो मैं और मेरी प्रदेश की टीम, मैं खुद वहाँ पे गया था और मैंने पूरी घटनाक्रम को जानने की कोशिश की और जो हर संभव प्रयास हो सकता है कि न्यायिक प्रक्रिया में और भी तमाम तरह की राजनीतिक जो समाधान हो सकते हैं वो हमने देने का वहाँ पे काम किया और उस मुद्दे को उठाने का काम किया। इसके बाद आपने देखा होगा दिल्ली के यहाँ पे अपना शालीमार बाग में बाबा साहब अंबेडकर की मूर्ति तोड़ी गई, वहाँ हमारे Bahujan samaj party के लोग गए। आपने तुगलकाबाद की एक घटना देखी जहाँ हमारे लोगों को प्रताड़ित किया गया, वहाँ हम लोग गए। तो ऐसे तमाम ये पीछे शाहबाद डेयरी में हमारी बेटी को मार दिया गया, उस घटना में हम लोग गए। तो देश दिल्ली में जो भी घटनाएं होती हैं सामाजिक और इस आपराधिक किस्म की भी या किस तरह की भी, हम उसमें जाकर समाज को मनोबल देने का काम कर रहे हैं। ये दिल्ली में हो रहा है। अभी हालिया आपने देखा होगा दिल्ली के यहाँ पर जो दिल्ली विश्वविद्यालय में एक डॉक्टर रितु जी हमारे समाज की बैठी हैं, जिनको प्रोफेसर निकाल दिया गया है।
वो लगभग साठ दिन से धरने में बैठी हैं। लगातार हम उनके कार्यक्रम और उनके धरने को मजबूत करने के लिए, उनके न्याय प्रक्रिया जो न्याय मिले उसमें हम लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं और उनको मजबूती दे रहे हैं, जिससे सामाजिक तौर पे मैसेज जाए कि हमारा कोई भी आंदोलन जो जमीनी स्तर पे जो न्याय के लिए है, संघर्ष रहता है, हम उसमें अपनी मदद दे रहे हैं। तो अभी छह दिसंबर को, छह नवंबर को उन्होंने कॉल की है, तो हमने उन्हें फिर पुनः कहा कि जो आपकी कॉल है उसमें Bahujan samaj party आपको जो भी प्रशासनिक जो अनुशासन के तहत जो मदद हो सकती है उसमें हम लोग मदद करेंगे और मदद करने के लिए हमने आश्वस्त किया है। तो बहुत सारे इस तरह के Bahujan samaj party जमीनी स्तर पर भी काम कर रही है। अब मुद्दा आ जाता है कि दिल्ली में जो समस्याएं कहाँ पर हैं, समस्याएं लोगों की सोच में है। हम लोगों से कहते हैं कि हम देने वाले आए हैं और वो लोग जो ने जिस सरकारों ने मांगने वाला बना दिया, तो देने वाला और मांगने वाले दोनों में डिफर क्या है? तो हम उनसे कहते हैं भाई आप अपना राजा बना लो, आप अपने वोट का अपने लिए इस्तेमाल कर लो। और Bahujan samaj party वही आपको बताने आ रही, समझाने आ रही, बार बार आ रही है। निसंदेह इसमें टाइम लगा है, ये लगेगा, लेकिन ये बात लोगों के दिमाग में आ रही है, आएगी और एक दिन दिल्ली में भी बदलाव देखने को मिलेगा आपको।
तो sudesharya जी को आपने बखूबी सुना, जो कि दिल्ली के अंदर से आह्वान कर रहे हैं एक तरीके से कि अब पहले तो उन्होंने बताया साफ तौर पर कि बहन जी ने जो कहा था कि युवाओं को भागीदारी देंगे, और वो उन्होंने करके भी दिखाया कि दिल्ली के अंदर जितने भी अभी नेशनल टीम बनी है, चाहे वो sudesharya जी हो, चाहे सुजीत सम्राट जी हो, तमाम नाम इन्होंने अभी युवाओं के गिनाए, उन सबको बहन जी ने एक अच्छे अच्छे पदों पर बिठाया और दिल्ली में काम करने के लिए लगाया है। ऐसे ही लगातार बहन जी जो हैं युवाओं को भागीदारी दे रही हैं और bsp को मजबूत करने के लिए हर संभव से संभव प्रयास कर रही हैं। इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।